नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत। मैं आपका दोस्त vivek gogna। आज चर्चा करेंगे मेष वार्षिक राशिफल 2023 के बारे में। नए साल 2023 की शुरुआत के साथ ही हर कोई जानना चाहता है कि इस साल उनके लिए क्या है। हम चाहते हैं कि आने वाले साल में हमारे सभी के सपने जो हैं सच हों, लेकिन इसके लिए हमें कई चुनौतियों का सामना भी करना पड़ सकता है, जिस कारण प्रत्येक व्यक्ति आने वाली सभी मुश्किलों और रुकावटों के लिए खुद को तैयार करने का प्रयास करता है। नए साल के करीब आते ही लोगों के दिमाग में अपनी नौकरी, व्यापार, शादीशुदा जीवन या शादी, फाइनेंस, रिश्ते, हेल्थ आदि के बारे में कई सारे सवाल होते हैं। दोस्तों, प्रत्येक नया साल कुछ नई सौगात लेकर आता है, वहीं कुछ लोगों के लिए आने वाला साल उदासी का कारण भी बनता है। यह समय का चक्कर है, किसी के लिए नहीं रुकता। हर रात के बाद सवेरा होता है तो हर सवेरे के बाद रात भी होती है। यह वक्त का पहिया है, चलता ही रहेगा। इसलिए बुरे वक्त में कभी भी निराश मत होइएगा, क्योंकि बुरा वक्त आया है तो अच्छा वक्त भी आएगा, और अच्छा चल रहा है तो कभी भी बुरे वक्त को मत भूलिए, क्योंकि वक्त बदलते देर नहीं लगती। वक्त हर इंसान के जीवन में बहुत महत्व रखता है और इस वक्त के पहियों को चलाने में सक्षम है हमारे नौ ग्रह। इन्हीं के आधार पर हमारा जीवन जो है चलता है। हमारे जीवन में उतार चढ़ाव आते हैं। ये ग्रह जब अपनी स्थिति बदलते हैं तब हमारे जीवन में उतार चढ़ाव देखने को मिलते हैं। तो आइए एस्ट्रोलॉजी के माध्यम से जानते हैं कि आने वाले नए साल 2023 में ग्रहों का यह खेल मेष लग्न वालों के जीवन में किस प्रकार का उतार चढ़ाव ला रहा है। यहां एक बात कहना चाहूंगा कि यह पूरी की पूरी चर्चा मेष लग्न के ऊपर आधारित है, ना कि मेष राशि के ऊपर। लेकिन यदि आपके लग्न भाव में जहां एक नंबर लिखा हुआ है वहीं पर चंद्रमा विराजमान है, तो यह चर्चा आपके लिए भी काफी महत्वपूर्ण है। सबसे पहले थोड़ा सा बड़े ग्रहों के गोचर की बात कर लेते हैं। चार्ट आपके सामने है। इस साल सबसे पहले शनि अपना राशि परिवर्तन करेंगे। 17 जनवरी को मकर से निकलकर अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश करेंगे। उसके बाद देवगुरु बृहस्पति, जो कि अप्रैल तक आपके ट्वेल्थ भाव में और उसके बाद आपके लगन भाव में राहु के साथ 30 अक्टूबर तक गोचर करेंगे। यानी कि राहु गुरु मिलकर गुरु चंडाल योग जिसे कहते हैं।
और 30 अक्टूबर से राहु केतु अपना राशि परिवर्तन करते हुए राहु ट्वेल्थ भाव में प्रवेश करेगा मीन राशि में, और केतु जो है सिक्स्थ भाव में कन्या राशि में प्रवेश करेगा। बाकी के फास्ट मूविंग प्लेनेट हैं, समय समय पर अपना राशि परिवर्तन करते हुए हमारे जीवन को शुभ या अशुभ रूप से प्रभावित करते रहेंगे। क्योंकि यह वार्षिक राशिफल है, इसलिए इस चर्चा में हम ज्यादातर बड़े ग्रहों पर ही फोकस करते हुए आने वाले नए साल की संभावनाओं को जांचने की कोशिश करते हैं दोस्तों। तो चलिए जानते हैं आने वाला नया साल 2023 मेष लग्न राशि वालों के लिए कैसा रह सकता है। लेकिन इस चर्चा को आगे बढ़ाने से पहले एक बार फिर आप सब दोस्तों से, मित्रों से कहना चाहूंगा, खासकर उन दोस्तों से जो पहली बार हमारे इस YouTube channel पर आए हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल का बटन दबाना ना भूलिए। जो भी वीडियो अपलोड करें यूट्यूब पर, चाहे वो वैदिक एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड हो या फिर KP या कस्पल इंटरलिंक थ्योरी के केस स्टडी जो समय समय पर हम आप दोस्तों के लिए अपलोड करते रहते हैं, आप उन्हें मिस मत करिएगा। और इसी के साथ यदि आपकी भी कोई क्वेरी हो तो आप दिए हुए इस व्हाट्सएप नंबर पर हमें मैसेज कर सकते हैं, फीस दोस्तों एप्लीकेबल रहेगी। तो चलिए सबसे पहले तो बात करेंगे मेष लग्न राशि वालों की हेल्थ के बारे में। साल 2023 की शुरुआत में राहु आपके लग्न भाव में, सेवंथ भाव में केतु, सेकंड भाव में वक्री मंगल, टेंथ भाव में शनि और शुक्र की युति और 17 जनवरी को शनि का बाधक भाव में प्रवेश यानी कि इलेवेंथ भाव में और ट्वेल्थ भाव में बृहस्पति का होना सेहत के लिए ज्यादा अनुकूल दिखाई नहीं दे रहा। इसलिए जनवरी से लेकर अगस्त तक अपनी हेल्थ का खास ख्याल रखने की आपको जरूरत होगी। विशेष रूप से मई और जुलाई के बीच का समय आपकी सेहत के लिए ज्यादा अच्छा नहीं दिखाई दे रहा, लेकिन अगस्त के बाद आपकी सेहत में सुधार आना शुरू हो जाएगा। अपने ऊपर मानसिक तनाव को बिल्कुल भी हावी ना होने दें और प्रतिदिन सुबह की सैर पर जाने की आदत आपको डालनी चाहिए ताकि आप तंदुरुस्त रह सकें। <coughs> बात करेंगे आपके पारिवारिक जीवन के बारे में। <coughs> मेष लग्न राशि के जातकों के लिए साल की शुरुआत उतार चढ़ाव भरी रहने वाली है। शनि टेंथ कर्म भाव में रहने से आप अपने काम में ज्यादा व्यस्त रहेंगे और परिवार को कम समय दे पाएंगे। ऐसा भी हो सकता है कि काम के सिलसिले में आपको कुछ समय के लिए परिवार से दूर जाना पड़े। दूसरी बात, वक्री मंगल सेकंड भाव में, परिवार भाव में, इसका गोचर पारिवारिक जीवन में तनाव को बढ़ा सकता है। पारिवारिक सदस्यों के बीच किसी बात को लेकर कहा सुनी हो सकती है, लेकिन शनि के इलेवेंथ भाव तथा देवगुरु बृहस्पति के लग्न भाव में आने से पारिवारिक जीवन में सुख, शांति और संपन्नता जो है आपकी बढ़ेगी। साथ ही धार्मिक और आध्यात्मिक गतिविधियों का माहौल तैयार होगा। घर में शुभ मांगलिक कार्यक्रम आयोजित होंगे और घर के सभी सदस्य हंसी और खुशी के साथ अपना जीवन जो है व्यतीत करेंगे।
बात करेंगे आपके लव रिलेशन और शादीशुदा जीवन की। आने वाले साल 2023 में मेष लग्न राशि के लोग अपने रिश्ते में ईमानदार रहेंगे। अपने साथी को शादी के लिए प्रपोज कर सकते हैं और बहुत हद तक संभावना है साल 2023 के अंत तक आप अपने शादी जो साथी है उससे शादी के बंधन में बंध जाएं। जो मेष लग्न राशि के लोग सिंगल हैं, अप्रैल से अगस्त के बीच में आपको किसी खास व्यक्ति से मिलने का मौका मिल सकता है जो आपके जीवन में बहुत ही खास बन जाएगा और आपके दिल का हाल जानने लगेगा। बात करें शादीशुदा जीवन की, तो शादीशुदा जीवन में समस्याएं रहेंगी क्योंकि राहु और केतु का प्रभाव आपके शादीशुदा जीवन में तनाव बढ़ाएगा। लेकिन अप्रैल के बाद जब बृहस्पति आपके लग्न भाव में गोचर करेंगे और वहां से वो फिफ्थ, सेवंथ और नाइन्थ भाव को एस्पेक्ट देंगे तथा शनि का गोचर इलेवेंथ भाव में शादीशुदा जीवन में प्रेम रस घोलने वाला होगा। आपके और आपके जीवन साथी के बीच एक अच्छा तालमेल देखने को मिलेगा जो कि पारिवारिक जीवन को भी अच्छा बनाएगा। एक दूसरे के प्रति समर्पण की भावना का विकास होगा जिससे रिश्ता आपका मजबूत होगा। आप अपने जीवन साथी के साथ किसी तीर्थ स्थल और खूबसूरत जगह पर घूमने भी जा सकते हैं। दोस्तों, जो शादीशुदा न्यूली कपल हैं उनको अप्रैल के बाद जब देवगुरु बृहस्पति आपके लगन भाव में आकर फिफ्थ भाव को एस्पेक्ट करेंगे तो खुशखबरी मिल सकती है, जिससे पूरे घर में संतान को लेकर खुशी और उल्लास का माहौल रहेगा। लेकिन मई से लेकर अगस्त के दौरान संतान के लिए थोड़ा कष्टपूर्ण समय भी हो सकता है। इस दौरान अपनी संतान की सेहत का आपको ध्यान रखना होगा और जो बच्चे बड़े हैं उनके माँ बाप जो हैं उनके लिए उनकी संगति पर जो है उनकी जो यार दोस्त है, मित्र हैं, उन सब चीज़ों पर नज़र बनाना आपके लिए या नज़र रखना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी होगा। जो मेष लग्न राशि के लोग शादी योग्य यानी कि जिनकी शादी नहीं हुई तो मई के महीने के बाद आपकी शादी की बात चलनी शुरू हो जाएगी और साल के अंतिम महीनों में यानी कि नवंबर और दिसंबर के बीच आपकी शादी जो है हो सकती है। बात करें शिक्षा की। साल 2023 के शुरू में मेष लग्न राशि के स्टूडेंट को अपनी स्टडी में कुछ उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन अप्रैल से अक्टूबर के बीच का समय शिक्षा प्राप्ति के दृष्टिकोण से अच्छा रहेगा और आप मन लगाकर अपनी शिक्षा को प्राप्त करेंगे। इस साल मेष लग्न राशि के कुछ स्टूडेंट को कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सफलता मिल सकती है। जो स्टूडेंट विदेश जाकर हायर एजुकेशन प्राप्त करना चाहते हैं उनकी ये इच्छा अक्टूबर से दिसंबर के बीच पूरी हो सकती है। बात करेंगे आपके कैरियर की। साल 2023 में मेष लगन राशि के लोगों को कैरियर के मामले में बहुत अच्छे परिणाम प्राप्त होने वाले हैं। जो उम्मीदें 2022 में रखी थी वे सभी उम्मीदें इस साल 23 में पूरी होंगी। आपकी नौकरी में जो परेशानियां चल रही थी वह दूर होंगी। वहीं आपके जो वरिष्ठ अधिकारियों का सहयोग और उनकी कृपा जो है आपको प्राप्त होगी। आपके साथी कर्मचारियों का सहयोग भी आपको मिलेगा। आप अपनी नौकरी में अच्छा प्रदर्शन कर पाने में सफल रहेंगे और मार्च से अगस्त के बीच आपकी प्रमोशन के योग के साथ सैलरी में इजाफे के योग भी बन रहे हैं।
वहीं बात करें व्यापारी पेशा लोगों की तो साल 2023 में मेष लग्न राशि वाले लोगों के लिए यह साल उतार चढ़ाव भरा साबित हो सकता है। साल की शुरुआत में सेकंड भाव में वक्री मंगल और सेवंथ भाव में केतु के गोचर करने की वजह से व्यापार में परेशानियां आ सकती हैं। मार्च से लेकर मई के बीच मंगल का थर्ड भाव में गोचर आपके व्यापार में उन्नति का कारण बनेगा। इस दौरान आप किसी भी तरह का जोखिम लेने से नहीं डरेंगे और व्यापार को लेकर नए नए जोखिम उठाकर कुछ नए प्रयास करेंगे जो आपके व्यापार की उन्नति में कारगर साबित होंगे। आपका ज्यादा ध्यान आपकी मार्केटिंग, सेल्स और कम्युनिकेशन पर रहेगा, जिसकी वजह से व्यापार में वृद्धि के स्पष्ट संकेत जो है देखने को मिल रहे हैं। अगस्त से अक्टूबर के बीच कोर्ट कचहरी और व्यापार से जुड़े कानूनी मामलों में आपकी जीत यकीनी है। आप अपने वो जो विरोधी हैं या शत्रु हैं उन पर भारी पड़ेंगे और मार्केट में आप अपनी पैठ जमाने में कामयाब रहेंगे। यह समय आपको अपने विरोधियों से दो कदम आगे रखेगा। इसके बाद अक्टूबर से दिसंबर के बीच का समय काफी अच्छा रहेगा। जो लोग विदेशी व्यापार करते हैं उन्हें अच्छे फलों की प्राप्ति होगी और यदि आप किसी सामान्य व्यापार में हैं तो आप अपने व्यापार को विस्तार दे सकते हैं। इसके लिए कुछ यात्राएं भी कर सकते हैं जो व्यापार की वृद्धि के लिए कारगर साबित होंगी। साल के आखिरी महीनों में आपको कुछ नई कंपनी से जुड़ने का मौका मिलेगा जो आपके व्यापार को नए मुनाफे के सौदे उपलब्ध जो है करवाएंगी। वहीं पार्टनरशिप व्यापार के लिए साल 2023 जो है उतार चढ़ाव से भरा रहेगा। आपका क्रोधित स्वभाव या उग्र व्यवहार जो है तथा आपका अपने पार्टनर से तालमेल ना बैठ पाने की वजह से व्यापार के लिए जो है यह समय कमजोर सिद्ध हो सकता है। हालांकि स्टार्टअप वाले व्यापारियों के लिए जून से लेकर नवंबर तक का समय बढ़िया रहेगा और आपका स्टार्टअप उन्नति करेगा। बात कर लेते हैं आखिर में आपकी आर्थिक स्थिति के बारे में। साल 2023 के शुरुआत में बृहस्पति का आपके ट्वेल्थ भाव में गोचर धार्मिक और अन्य गतिविधियों पर खर्च करवाता नजर आ रहा है। आप काफी दान पुण्य भी करेंगे। केवल इतना ही नहीं, आपके लग्न भाव में राहु का गोचर भी आपसे फजूल खर्च करवाएगा और आप बिना वजह के चक्करों में या खर्चों के चक्करों में अपनी आर्थिक स्थिति को जो है खराब कर सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ 17 जनवरी 2023 से इलेवेंथ लाभ भाव में शनि का गोचर आपको आर्थिक तौर पर मजबूती प्रदान करेगा और आपकी आमदनी में वृद्धि करेगा। अलग अलग सोर्सेज से धन प्राप्ति के योग बनेंगे। जीवन में आर्थिक उन्नति और आर्थिक स्थिरता बनी रहेगी। इसके बाद 22 अप्रैल को जब गुरु आपके लग्न भाव में प्रवेश करेंगे तो वह समय आर्थिक उन्नति का समय होगा। तब से लेकर साल के अंत तक आपके पास किसी ना किसी रूप में धन की आवाजाही लगी रहेगी और आप आर्थिक तौर पर उन्नत होने लगेंगे। शनि और बृहस्पति के आशीर्वाद से आपको कोई प्रॉपर्टी खरीदने का मौका मिल सकता है इस साल। मई के महीने में शुक्र महाराज की कृपा भी आप पर बरसेगी और उनकी कृपा दृष्टि और अन्य ग्रहों के शुभ प्रभाव के चलते आप मई के महीने में कोई गाड़ी या वाहन आदि खरीद सकते हैं। लेकिन 30 अक्टूबर से सबसे बड़ी बात, 30 अक्टूबर से दिसंबर के बीच जब राहु ट्वेल्थ भाव में गोचर करेगा तो फजूल खर्ची का समय शुरू हो जाएगा। इस दौरान आपको बहुत ध्यान देना होगा, क्योंकि अनावश्यक खर्चों के कारण आपकी आर्थिक स्थिति पर दबाव जो है आ सकता है। बात करें उपायों की मेष लगन वालों के लिए, मंगलवार को हनुमान चालीसा के साथ बजरंग बाण का पाठ करना ना भूलें। और दूसरा, यदि संभव हो तो गुरुवार का व्रत रखें। प्रतिदिन स्नान के पश्चात अपने मस्तक पर हल्दी या केसर का जो है तिलक लगा कर रखें। तो दोस्तों, ये थी जानकारी आने वाले नए साल 2023 की मेष लग्न राशि के जातकों के लिए कैसे वो शुभ या अशुभ रूप से हमें प्रभावित कर सकता है। जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कमेंट बॉक्स खुला है, आप अपने विचार वहां रख सकते हैं। और जल्द ही मिलते हैं एक और नई जानकारी को लेकर। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।